जोहार में Ram chandra Soren. जैसे कि आप लोग जानते हैं कि पूरे भारत में अभी चुनाव का माहौल है और हम लोग हैं पूर्वी सिंहभूम, जो झारखंड का एक ज़िला है, जमशेदपुर लोकसभा क्षेत्र में है। और आइए जानते हैं कि इस क्षेत्र के लोगों के साथ बातचीत करके कि इसका मुद्दा क्या है, कौन-कौन चुनाव मैदान पर है, इंडिया गठबंधन से कौन है और एनडीए गठबंधन से कौन है, और इस क्षेत्र का पिछले कार्यकाल का जो सांसद रहा है उसका कार, कार्यकाल कैसा रहा, कितना काम किया, कितना विकास किया, और भी बहुत सारी बातें हैं जो हम लोग जानने का प्रयास किए करेंगे। आइए हम लोग के साथ एक बहुत ही इंटेलेक्चुअल पर्सन है, काफ़ी सामाजिक कार्य में सक्रिय रहते हैं और हर समय कहीं ना कहीं समाज के बीच में देखे जाते हैं। आइए जानने का प्रयास करेंगे कि इस क्षेत्र का चुनावी माहौल क्या है। सबसे पहले तो सर आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे Ram chandra Soren YouTube channel Facebook page में।
जोहार।
इस चुनावी माहौल को आप कैसे देख रहे हैं, कैसे भांप रहे हैं?
Ram chandra Soren यूट्यूब चैनल देखने वालों को आ, मैं ये तो कहूँगा कि अभी चुनाव का माहौल है और अगर विशेष करके अपना जो क्षेत्र है जमशेदपुर लोकसभा क्षेत्र, ये अनुसूचित क्षेत्र में आता है और अनुसूचित क्षेत्र के लिए भारत सरकार ने एक संविधान में विशेष प्रावधान करके रखा है और उस विशेष प्रावधान है कि आदिवासियों यानी कि अनुसूचित जनजातियों का सांस्कृतिक और आर्थिक हितों को रक्षा करने के लिए एक ये व्यवस्था किया गया है। लेकिन अभी तक ये देखा गया है कि बहुत धन बल लेके उतर गया है सभी बड़े बड़े पार्टी, लेकिन कोई ये हित का बात, आदिवासियों का हित का बात, जो कि मोर देन 40% यहाँ जमशेदपुर लोकसभा में आदिवासी रहते हैं और उसका कोई जो है मुद्दा यानी कि सांस्कृतिक का किस तरह से रक्षा हो या विकास हो या आर्थिक का किस तरह से रक्षा हो या विकास हो, क्योंकि यहाँ देखा जा रहा है कि यहाँ खान खनिज इतना रहने के बाद बावजूद भी यहाँ बेरोजगारी इतना चरम पर है कि सभी यहाँ का बेरोजगार दक्षिण के तरफ जाके नौकरी तलाशने के लिए दर दर भटकना पड़ रहा है। और क्या कहें,
ऐसा ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, इसका रीजन क्या है?
ये इसका एक मेन रीजन है कि झारखंड अगर गरीब है तो झारखंडी लीडर के चलते, ये झारखंड अगर गरीब है तो झारखंडी सोच के चलते। कहने का मतलब है यहाँ इतना अगर खान खनिज है, अगर आप जियोलॉजी पढ़ाएंगे तभी तो ज्योग्राफी का बात पता चलेगा कि कहाँ सोना है, कि कहाँ गहना है, कि कहाँ कोयला है, कहाँ का अभ्रक है। और अगर उसमें आप स्किल डेवलपमेंट नहीं कराएंगे और उस स्किल पर्सन को पश्चिम बंगाल से लाएंगे, केरल से लाएंगे, कर्नाटक से लाएंगे, तो झारखंड का बेरोजगार तो बेरोजगार रहेगा ही, यहाँ तो लेबर ही बनेगा, लेबर इंडस्ट्री बना के रखे हुए हैं। तो इसका दोषी तो निश्चित रूप से हम देंगे कि जो पहले वाले जितना भी नेता लोग हैं वो सब इसका जिम्मेदार है।
इसका सभी जिम्मेवार है। अगर उन लोग थोड़ा बहुत भी शिक्षा के ऊपर ध्यान देता, अगर स्किल डेवलपमेंट यानी कि औद्योगिक, जब इतना उद्योग है और उद्योग का जो कला कौशल केंद्र या औद्योगिक प्रशिक्षण केंद्र अगर प्रत्येक शहर में बनाया जाता तो निश्चित रूप से यहाँ के जो बच्चों थे वो निश्चित रूप से प्रशिक्षित होते और जितना भी खान खनिज है उसमें इन लोगों को अपॉइंटमेंट दिया जा सकता था।
अच्छा ठीक है, आप बोल रहे हैं कि नेताओं की कमी है, उसका दूरदृष्टि नहीं है। क्या आप बता सकते हैं कि कौन कौन नेता का जो एक गलत निर्णय जो हम लोगों को इस तरह का भुगतना पड़ रहा है?
देखिए, झारखंड जो है अभी 24 साल पार हो रहा है, 25 साल होने जा रहा है, तो इसमें एक ही चीज़ है कि ये आज से नहीं पहले से ही, जब इसके पहले बिहार के अंदर में था उस समय भी इसका शोषण हुआ था। अब नेताओं का गिनती तो बहुत लंबी चौड़ी है, अगर हम नेताओं का गिनती शुरू करें तो बहुत सारे नेता हैं, हाँ, लेकिन ये चीज़ है तो मैं कुल मिला के एक बात बता सकता हूँ कि जितना भी झारखंडी नेता जो जिस मिट्टी से वो जन्म लिया है वो अगर नहीं सोचे इस ज़मीन के लिए, अपने भविष्य के लिए, अपने बच्चों के लिए, तो निश्चित रूप से ये दुखदाई है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि झारखंड अगर इस स्थिति में है तो झारखंडी नेता के चलते।
अच्छा, ये जो पार्टिकुलरली जो जमशेदपुर नौ लोकसभा है, इसमें जो पिछले सांसद जो दो दो बार सांसद जीता है, दो बार उसका पाँच पाँच दस साल कार्यकाल रहा है, इसमें किस तरह का उन्होंने काम किया है?
बिल्कुल आप देखेंगे अगर विद्युत वरण महतो जी बहुत माननीय व्यक्ति हैं और सामाजिक तौर पर बहुत सारे व्यवस्था पे लगे रहते हैं, लेकिन उनका जो होना चाहिए था काम ये हमको नहीं दिखा 10 साल में भी। खाली उनका काम तो यही लगा कि रेल को कहाँ रोका जाएगा, ये कहाँ रेल स्टेशन को एक्सटेंड किया जाएगा, या कौन सा ये ट्रेन को फिर उड़ीसा लेके जाया जाएगा। ये ट्रेन स्टेशन को बढ़ाया है, लेकिन ये लोकल ट्रेन जो बढ़ाना चाहिए, हावड़ा हम लोग का मेगा ये जो है आ, मेट्रो जो है, इस मेट्रो पे हम लोग का बिजनेस को ये बढ़ाना आ, हो सकता था। उस तरह का अगर ये लोकल ट्रेन को बढ़ाया जाता तो निश्चित रूप से यहाँ का जितना भी जो भी प्रोडक्ट्स है उसको हम लोग मेट्रो में, कलकत्ता मेट्रो पे हम लोग पहुंचा सकते थे और यहाँ किसानों को फायदा हो सकता था, लेकिन वो सब यहाँ नहीं हो पाया है। तो मेरा कहने का मतलब अगर वो ट्रेन में भी काम किया है तो ट्रेन पे अगर लोकल ट्रेन अगर दे देता तो निश्चित रूप से रात को 12 बजे भी वहाँ कलकत्ता से आ सकते थे अपना प्रोडक्ट को बेच के। ये कमी हुआ। दूसरी बात है, अब अब 10 साल में और क्या बताऊं कि यहाँ अभी झारखंड गवर्नमेंट ने ये कहा है कि मेरा जो है जो जीएसटी का जो उसका पैसा है वो पैसा नहीं मिल रहा है केंद्र से, तो बाकी बकाया पैसा अगर लाखों करोड़ में रहता है, वो पैसा अगर सरकार को, राज्य सरकार को नहीं मिलेगा तो वो विकास का काम कैसे करेगा? तो यहाँ का वो एमपी होने के नाते उनको ये ये जो बकाया राशि है उसको दिलाने का काम करना चाहिए था, ताकि यहाँ झारखंडी जनमानस के लिए काम पे आ सके। तीसरा ये है कि उन्होंने यहाँ के जो पहले वाले डबल इंजन के सरकार थे उस समय यहाँ एक एयरपोर्ट का ये भूमि पूजन भी हो गया था, और भूमि पूजन विदाउट कोई भी ना वन भूमि का कोई यहाँ लिया गया था, ना कोई आ, सरकारी ज़मीन का कोई आ, लिया गया था कागजात, और वो फ्री नहीं करके ना एनओसी लेके बस आनन फानन ने पूजा कर दिया और उसी तक दस साल तक ये लटक रहा है। तो इस तरीके से ये देखने से लग रहा है कि अब अच्छा तो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा प्रश्न शायद पूछते होंगे, इसीलिए सांसद श्री का सम्मान मिला है, मैं उनको धन्यवाद देता हूं। लेकिन अगर आप ये गरीब प्रदेश किस तरह से फिर डेवलप होगा, आगे आएगा, उसके लिए जो एक जो रोड मैप वो हमको कमी लगा है।
आपने एयरपोर्ट का जिक्र किया, एयरपोर्ट अगर यहाँ पे बन जाता है वो भी इंटरनेशनल, तो इस क्षेत्र के आ, इस क्षेत्र के लिए कितना लाभदायक साबित होगा और इस क्षेत्र के रहने वाले जो आदिवासी मूलवासी है उन लोगों के ऊपर क्या इम्पेक्ट पड़ेगा?
बहुत सुंदर प्रश्न है इस क्षेत्र के लिए, क्योंकि विकास का जो एक पैमाना होती है उसमें यह भी है कि आप ट्रांसपोर्टेशन को कितना आगे बढ़ा पाए हैं। निश्चित रूप से ये एक पहल थी, लेकिन उस पहल में कोई सार्थकता नहीं रही। दूसरी बात कि ये इंटरनेशनल एयरपोर्ट नहीं है, ये आपका स्थानीय एयरपोर्ट का बातें हैं, इंटरनेशनल का शायद बाद में करेंगे, इनका क्या विचार है ये पूरा जानकारी नहीं है, लेकिन जितना तक जानकारी है कि अभी तक में ये जो भी नेशनल जो एयरपोर्ट हो, होनी चाहिए उस एयरपोर्ट की बातें हो रही थी, और उस पर जहाँ तक हमको जानकारी है कि अगल बगल के जो पांच गांव है उस पांच गांव प्रभावित होते और प्रभावित होने के नाते गांव वासियों ने बहुत कड़ा इसका विरोध किया है। और हालांकि इसका दो पहलू है, एक अच्छा भी है तो एक बुराई भी है कि अगर उनको अगर आप वहाँ से विस्थापित करते हैं तो विस्थापन का जो मुआवजा वो झारखंड सरकार का एज it is पे हमको नहीं लगता है कि मुआवजा सही दे पा रहा है, और सेंट्रल गवर्नमेंट का भी वही हाल है। तो अगर आदमी को आप इस्टेब्लिश से डिरूट कर देते हैं, यानी कि रूट को आप उखाड़ देते हैं, तो निश्चित रूप से सेकेंड टाइम जो एस्टेब्लिश्ड होगा वो उसके लिए उतना नहीं हो पाता है। जैसे एक गाछ को उखाड़ के अगर कहीं दूसरा जगह पे अगर व्यवस्थित कर देते हैं तो वो गाछ जो जिस स्पीड में बढ़ रहा था वो गाछ नहीं आगे बढ़ पाएगा। और हम लोग चूँकि यह आदिवासी क्षेत्र है और इसमें इन लोग का प्राकृतिक पूजक होने के साथ साथ प्राकृतिक का संसाधन को ही ज़्यादा, चाहे वो वन या, या वन में जो भी फल फ्रूट्स मिलता हो वो कलेक्ट करके बेच करके अपना जीवन यापन गुजार करता है, या खेती बाड़ी करके जीवन यापन गुजार करता है। अभी जितना भी शिक्षित हुआ है, थोड़ा जो भी हो, वो अपना जॉब में चले गए हैं अपना कंपटीशन देके, लेकिन अभी बहुत सारे ऐसा बेरोजगार जो है कि इस जॉब जो है यहाँ होना चाहिए तो वो नहीं नहीं मतलब विश्वास जो है ना वो खो दिया है यहाँ पर। ये स्थिति है यहाँ का।
अच्छा, <clears throat> अभी झारखंड का थोड़ा बातचीत कर लेते हैं। जैसे कि जेएमएम यहाँ का सबसे बड़ा क्षेत्रीय दल है, जेएमएम का पार्टी अभी टूटने के कगार पर है। उसका शिबू सोरेन की शिबू सोरेन का जो बड़े बेटे का जो वाइफ थी सीता सोरेन, वो अभी बीजेपी में चली गई। लोबिन हेम्ब्रम जी को निष्कासित कर दिया गया। फिर आपका चमरा लिंडा को भी, उसको भी निलंबन कर दिया गया है। इस चीज़ को आप कैसे देख रहे हैं?
देखिए, आपने गुरुजी का नाम लिया तो मैं सबसे पहले गुरुजी को प्रणाम करता हूँ, क्योंकि गुरुजी शिबू सोरेन जो है वो आदिवासी, बेसिकली अगर कहा जाए तो आदिवासियों के लिए जो मेहनत किया है, जो आंदोलन किया है, वो तो दूसरा कोई नेता अभी नहीं दिखता है अगल बगल में, इसीलिए वो दिसोम गुरु है और मैं उनको नमन करता हूँ। और जहाँ तक सवाल है कि झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी का जो स्थिति अभी है, निश्चित रूप से स्थिति सही नहीं है, क्योंकि बड़ा बेटा एक्सपायर्ड होने के बाद उनका जो मिसेस है श्रीमती सीता सोरेन, वो दूसरी पार्टी पे चली गई है। और अभी जो है सरकार की तानाशाही के चलते अभी जो प्रेजेंट जो चीफ मिनिस्टर थे माननीय हेमंत सोरेन जी, उनको भी जेल में डाल दिया गया है। और इस तरह से झारखंड के साथ ये हम कह सकते हैं कि एक सौतेलापन भी व्यवहार किया जा रहा है। और जिसमें जो झारखंड मुक्ति मोर्चा में जो अपना रोटी सेकने वाला जो और सब नेता है, वो सब अपना रोटी सेकने पे मशगूल है, जिसके चलते ये लग भी रहा होगा कि शायद झारखंड मुक्ति मोर्चा टूट जाएगा। लेकिन अभी तक का ये ये लग रहा है कि श्रीमती कल्पना सोरेन जो है अभी आई है और वो पढ़ी लिखी है और निश्चित रूप से वो जिस तरह से कमान अभी संभाली है तो शायद ये रिकवरी हो जाने का चांसेस होना चाहिए।
अच्छा, यहाँ पे जैसे कि आज है 18 मई 2024, कल का डेट में 19 मई 2024 को घाटशिला एक बहुत ही महत्वपूर्ण जगह है पूरे जमशेदपुर लोकसभा के लिए। और वहाँ पे प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का रैली होने वाला है, कार्यक्रम होने वाला है। इस प्रधानमंत्री आने के बाद यहाँ का माहौल में किस तरह से परिवर्तन देखने का संभावना है?
लगता नहीं है कुछ परिवर्तन होगा, क्योंकि असल में प्रधानमंत्री साहब जो है अभी तक अपना डेट को खाली एक्सटेंड कर रहे हैं। पहले ये बोला कि हमको साठ दिन दे दीजिए, मैं ये पूरा परिवर्तन कर दूंगा। उसके बाद वो नेक्स्ट टाइम पे ये कहते हैं कि ना हमको पचास दिन दे दीजिए, हम पूरा परिवर्तन कर देंगे। फिर 2019 का जो चुनाव है उसमें वो कह दिया हमको पाँच साल दीजिए, हम पूरा ये को परिवर्तन कर देंगे और, और फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी को हम ला देंगे। ये जो एक कहना है कि ये जुमले का शायद ऐसा कुछ बातें हैं जो जितना अभी वादा किया जा रहा है। ये बहुत सारे जो नेता लोग ये कह रहे हैं कि ये तो जुमलेबाजी करते ही हैं, क्योंकि इनका गृह मंत्री साहब तो एक बार बोले थे कोई पंद्रह लाख ना देने वाला है ना लेने वाला है, ये आप सबको मालूम है। ये एक पार्टी का एक स्पीक का ये बात का ये है, जुमला है, और ये जुमला में चलता रहता है। तो ये इससे हमको नहीं लग रहा है कि घाटशिला में भी अगर आते हैं तो कोई बहुत ज़्यादा परिवर्तन होना होगा, ऐसा कुछ नहीं लगता है।
अच्छा, हिंदुत्व का बहुत ज़्यादा अभी प्रचलन है पूरे भारत देश में, तो कल का रैली के बाद सबको जानता है कि बीजेपी वर्षों से लटका पड़ा जो राम मंदिर का मसला था, बीजेपी का सरकार आने के बाद ये मसला का हल हुआ, राम मंदिर का निर्माण हुआ, उस चीज़ का कितना इम्पैक्ट पड़ेगा?
देखिए, निश्चित रूप से धर्म अपना अपना है, मानने वाला सब अपना ये है, और जो भी हिंदू धर्म मानते हैं उनके लिए निश्चित रूप से मैं तो ये कहूँगा कि ये अच्छी बात है कि 500 साल के बाद राम घर वापस आए हैं और उसके लिए हम लोगों का प्रधानमंत्री जी अपना घर बनाए हैं, बहुत महल बना दिए हैं। उसमें देखिए अब यह यह भी जल रहा है, सूर्य का किरण वहाँ से निकल रहा है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं उन्होंने हिंदुओं के लिए किया है, लेकिन हम लोग तो प्राकृतिक पूजक है, तो इसीलिए हम लोग का प्राकृतिक वो जल, जंगल, जमीन, जो पेड़ पक्षी सब हम लोग पूजा करते हैं। तो इसीलिए हम लोग को कहने का मतलब यही है कि हम लोग उससे कोई लेना देना नहीं लगता है। और जहाँ तक सवाल है, बहुत बड़ा सवाल है कि अब मंदिर बना देते हैं सही है, लेकिन बाद में ये पूछा जाता है कि आप कौन सा जाति के हैं। अगर उस हिसाब से अगर उस मंदिर में प्रवेश किया जाता है तो इससे दुर्भाग्य वाली बात नहीं हो सकती है।
नहीं नहीं, ये दुर्भाग्य वाली बात कैसे है? अब आप अगर शूद्र से हैं, आप दलित से हैं, वो तो जाहिर सी बात है कि आप अगर हिंदूकरण को विश्वास करते हैं, चार वर्ण में विश्वास करते हैं, तो जाहिर सी बात है।
हम विश्वास नहीं करते, हम लोग विश्वास नहीं करते प्राकृतिक पूजक, हम लोग विश्वास नहीं करते हैं। हम लोग सब समान है और हम लोग सभी पूजक है। हम लोग चाहे वो सोरेन हो, चाहे हंसदा हो, चाहे हेम्ब्रोम हो, ये जो संथाल आदिवासियों में या चाहे मुंडाओं में भी, सब अपना अपना घर में अपना पूजा करते हैं। और अगर देश का पूजा होता है, चाहे बहा पूजा होता है या करम पूजा होता है, उसमें सभी नायके होते हैं, सभी पहन होता है। हम लोग के लिए कोई ब्राह्मण नहीं होता है। हम लोग वो ब्राह्मण के अंदर पे पूजा होने वाले में नहीं है, हम लोग खुद पूजा करते हैं और हम लोग मानते हैं प्राकृतिक पूजा।
अच्छा, चलिए हम लोग फिर से कैंडिडेट्स पर आते हैं। विद्युत वरण महतो जी इस क्षेत्र के लिए खास करके जो आदिवासी और मूलवासी है, इनके जो हक अधिकार और संविधान पे दिए गए प्रावधान पर कितने बातों को रखा सदन पे, पटल पर?
बिल्कुल, अभी जो पहले पूर्व सांसद जो है दस साल से यहाँ रिप्रेजेंट कर रहे हैं लोकसभा जमशेदपुर को क्षेत्र को, तो ये इस पे बहुत बड़ी बातें हो सकती थी, क्योंकि जमशेदपुर में टाटा स्टील जैसा एक बहुत बड़ा एक इंडस्ट्री या यहाँ है, इसका हेडक्वार्टर है इसका, तो ये शुरुआती यहीं से है। तो अगर चाहते कि एक इस क्षेत्र को, चूँकि ये अगर उनके साथ कुछ कार्यक्रम प्रोग्राम्स को भी अगर साथ में लेते हैं, हम सरकार का थोड़ा सा हट के बता रहे हैं, अगर उनके साथ भी अगर कुछ प्रोग्राम्स ले लिया जाता तो निश्चित रूप से ये क्षेत्र जो है वो सोने की चिड़िया कहलाते, इसमें कोई डाउट की बात नहीं है। लेकिन कहीं ना कहीं और राजनीतिक जो एक दोषारोपण है, ये उनके साथ है या इनके साथ है, वो हम ऐसा कर देंगे वैसा कर देंगे, ये जो एक व्यवहार है वो मेरे ख्याल से आ, टाटा के साथ साथ उस तरह का सुलूक नहीं किया गया, जिसके चलते अभी तक ये स्थिति है यहाँ का विकास का।
मतलब आपका कहना है कि टाटा को सपोर्ट नहीं किया गया विद्युत वरण महतो जी के द्वारा या फिर बीजेपी पार्टी के द्वारा, इसलिए वो क्षेत्र में विकास नहीं कर रहे हैं, ये आपका कहना है?
हाँ बिल्कुल ये बात है, क्योंकि ये लोकल में अगर वो जितना भी सी एस आर फंड होती है या सी एस आर फंड को अगर सही तरीके से उपयोग किया जाता, या ये, ये टाटा से तो यही एक बात होती है कि सी एस आर फंड को ये किया, क्योंकि यहाँ अगर इस ज़मीन पर उन्होंने इंडस्ट्री लगाया है तो उनका भी एक जिम्मेदारी बनता है उस सी एस आर फंड को सही सही तरीके से यूटिलाइज करे। और उस यूटिलाइजेशन भी ये देखा जाता है कि बहुत सारे नेताओं का, जिसमें संसद लोगों का भी होता है, विधायक लोगों का भी होता है, वो अपना कोटे जैसा समझ लेता है और वो जिसको चाहे वो मेडिकल बेनिफिट दिलाता है और जिसको नहीं चाहे उसको नहीं कराता है। तो ये एक स्थिति देखा गया है। तो इस तरीके से यहाँ कुछ है, अगर सही तरीके से संसद अगर हो जाता है तो निश्चित रूप से जो वोट दिया है उनके लिए भी संसद है और वोट जो नहीं दिया है उनके लिए भी संसद है। कभी कभार ये सुनने में आता है कि हमको तो अपना वोट दें नहीं, हम क्यों आपके लिए काम करें, तो इस तरह का भी ये तो निश्चित रूप से गलत बात है।
ये तो गलत बात है।
तो जिसके चलते ये जो है यहाँ का विकास, यहाँ का जो व्यवस्था सेवा वो सभी को नहीं मिल पाया है और ये निश्चित रूप से इस क्षेत्र के लिए आ, अच्छी बात नहीं है।
अच्छा, आ, इंडिया गठबंधन के तहत जो जेएमएम का टिकट से समीर महांती जो चुनाव लड़ रहे हैं और वर्तमान वो बहरागोड़ा के विधायक हैं, इनका किस तरह से मतलब क्षेत्र में प्रभाव दिख रहा है? क्या विद्युत वरण महतो जी के साथ टक्कर दे पाएंगे? क्या उनका किला को ध्वस्त कर पाएंगे?
देखिए, ये लोकतंत्र है, लोकतंत्र में आप पहले से असेसमेंट नहीं कर सकते, बहुत एनालिटिकल पॉलिटिक्स में ये एनालिसिस कर लेता है कि फलना इतना वोट जीत पाएगा, फलना इतना वोट जीतेगा, लेकिन वो सही बात नहीं है। दूसरी बात जहाँ तक है कि लोकतंत्र एक ऐसा महापर्व है कि आप आ, सभी का समान अधिकार है, चाहे वो करोड़पति हो या चाहे वो गरीबपति हो। कहने का मतलब जो भी जिनका पास आ, ये नहीं,
नहीं, मेरा कहने का मतलब है यहाँ पे 26 प्रत्याशी है, उसमें से देखिए संभावना जो है ना वो पता चल जाता है। ऐसा नहीं है कि हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट सभी संभावनाएं सही होता है, लेकिन एक पता चल जाता है कि किस किसका कितना जनाधार है और 26 प्रत्याशियों में से यही दो प्रत्याशी है जो आने वाले समय में शायद जीत पाएंगे, है ना। बाकी 24 प्रत्याशी को का भी मनोबल हम नहीं तोड़ रहे हैं, फिर भी जो एक माहौल दिखता है उस आधार पर आपको पूछ रहे हैं, ठीक है।
बल्कि सही है, ये आधार आपका सही है। देखिए, यहाँ जमशेदपुर लोकसभा क्षेत्र छः गो विधानसभा आता है। इस जमशेदपुर लोकसभा क्षेत्र के अंदर पे छः गो विधानसभा आता है और छः गो विधानसभा में एक एक भी जो है उनका विधायक नहीं है, पहला बात। तो इसीलिए ये लगता है कि ये जो आंकड़ा, जो आंकड़े के हिसाब से अगर ये देखा जाए तो एक दो तीन चार, ये चार विधायक जेएमएम के हैं, तो जेएमएम के हैं तो निश्चित रूप से विनिंग पोजीशन पे है ये है। साथ ही साथ यहाँ जो जमशेदपुर पूर्वी के जो यह विधायक है वो भी अपना समर्थन दे चुका है।
लखना
और जहाँ तक सवाल है कि पश्चिम का विधायक, वो तो इंडिया का अलायंस का एक पार्ट है, तो इसीलिए अगर आंकड़ा अगर देखेंगे तो निश्चित रूप से आंकड़ा के हिसाब से समीर महांती आगे आना है।
अच्छा, इस जमशेदपुर लोकसभा का एक डेमोग्राफी के बारे में बातचीत कर लेते हैं। यहाँ पे कि यहाँ का जो डेमोग्राफी है आपके हिसाब से किसका कितना प्रतिशत है?
मैं इसके पहले भी बोल रहा था कि देखिए यहाँ चार गो विधानसभा निश्चित रूप से आदिवासी बहुल क्षेत्र है।
नहीं नहीं, मतलब हमको जनसंख्या के बारे में जानना है, लोगों के बारे में जानना है, कौन सा समुदाय से कितने प्रतिशत वोटर बिलोंग्स करते हैं?
जनसंख्या के बारे में हाँ देखिए प्रतिशत में बोलने से तो यही है कि 40 प्रतिशत से ज़्यादा जो है आदिवासी रहते हैं। आदिवासी में चाहे संताल हो या मुंडा हो, खड़िया हो और उरांव हो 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 तो ये जितना पांच गो जो मूल आदिवासी है ये लोग यहाँ रहते हैं और मोर देन फोर्टी परसेंट यानी कि बिलो फिफ्टी परसेंट है, जिसके चलते यह जनरल सीट हुई है।
हम्म हम्म
आ, लेकिन यहाँ का जो जो सेंसस हमको लग रहा है कि 2011 के बाद वो यह बंद पड़ा हुआ है।
हम्म
अगर वो सेंसस को सही तरीके से किया जाए तो निश्चित रूप से यहाँ का भी जो जो सीट है वो मेरे ख्याल से शायद वो आरक्षण में आ सकता है। क्योंकि इसमें एक चीज़ हम इसमें जोड़ देना चाहेंगे, जमशेदपुर में जिस गति से वहाँ जनसंख्या बढ़ रहा है, पूर्वी या पश्चिम में उसका परसेंटेज के हिसाब से देखने से चार गो विधानसभा में ऐसा परसेंटेज बढ़ नहीं रहा है। कारण क्या है, ये बहुत सोचने वाली बात है। जमशेदपुर में क्यों बढ़ रहा है? ये क्या वहाँ का माने जो बॉन्ड का जो परसेंटेज है, बेबी बॉन्ड का जो परसेंटेज वो ज़्यादा है क्या? या जो चार गो विधानसभा है, आप अगर ढाई लाख करके करेंगे तो निश्चित रूप से दस लाख का ये है, और अठारह लाख चौंसठ हज़ार का जो यहाँ का वोटर है, तो निश्चित रूप से वो आप कैलकुलेशन करके देखेंगे तो वहाँ का जो परसेंटेज है तीन लाख के, साढ़े तीन लाख के करीब है।
मैं तो इसका कारण क्या है, इसका कारण क्या है जो इतना तेज़ी से वहाँ पर जनसंख्या का वृद्धि हो रहा है?
कारण है कि वहाँ कारण यही कि उद्योग की औद्योगिक यह है स्थल है जमशेदपुर, और यहाँ तो सभी समझते हैं कि अगर हम झारखंड में जाए जमशेदपुर में, अगर हमको नौकरी नहीं मिले तो बालू बेच के भी हम खा सकते हैं। तो इस उद्देश्य से केरल का आदमी आता है, कोई महाराष्ट्र से भी आता है, और कोई बंगाल से भी आता है, कोई बिहार से भी आता है, कोई यूपी से भी आता है। तो इसीलिए वहाँ आके अगर बस जाता है और आ, किसी कारण से अगर उनका वोटर लिस्ट में नाम आ जाता है, क्योंकि ये देखा गया है कि वोटर लिस्ट में भी अगर सही मायने में अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि वोटर लिस्ट को अगर हमको चेक करना चाहिए और वोटर लिस्ट किस तरह से बढ़ रहा है उस पर परीक्षण करना चाहिए।
अच्छा, और एक चीज़ लास्ट में हम ये पूछना चाहेंगे कि इस जमशेदपुर लोकसभा का एक आदर्श सांसद कैसा होना चाहिए आपके हिसाब से, जो सही मायने में विकास करे?
देखिए, जिस क्षेत्र का आपने रिप्रेजेंट कर रहा है तो उस क्षेत्र का तो आपको भूलना नहीं चाहिए, नंबर वन। तो जमशेदपुर लोकसभा क्षेत्र जो है वो अनुसूचित क्षेत्र पे आता है, इस पर संविधान कॉन्स्टिट्यूशन शेड्यूल फाइव पे ये पड़ता है, और उसमें पहला कर्तव्य बनता है कि आदिवासियों का, यानी कि अनुसूचित जनजातियों का सांस्कृतिक और आर्थिक हितों का रक्षा करना चाहिए।
अच्छा, आपने बहुत अच्छा से बात, बहुत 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 अच्छा बात बोला कि आर्थिक, सांस्कृतिक और सभी आदिवासी मूलवासी हितों का रक्षा करना चाहिए। यहाँ कुछ देर पहले आप बोले कि बहुत तेज़ी से पूर्वी और पश्चिम जमशेदपुर विधानसभा क्षेत्र में जनसंख्या का वृद्धि हो रहा है, तो इस तरह से अगर वृद्धि होते जाएगा, बाकी धीरे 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 चार विधानसभा में वृद्धि होगा, जिससे तो काफ़ी आदिवासी और मूलवासी का नुकसान होगा यहाँ पर।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये सोचने वाली बात है। ये जो भी अभी आने वाले दिनों पे ये जो विधानसभा भी अभी सामने है झारखंड पे, अगर ये भी अगर यहाँ निर्वाचन हुई और इस दिशा पे अगर झारखंड के नेता जो भी यहाँ खड़े होने चाह रहा है वो अगर इस विषय पर नहीं सोचे और मंथन नहीं करे तो निश्चित रूप से आने वाले पीढ़ियों के लिए बड़ी दुखदाई होगी।
अच्छा, और एक चीज़ हम पूछना चाहते हैं, जमशेदपुर जो लोकसभा क्षेत्र है पूर्वी सिंहभूम, वो पांचवी अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आता है और यहाँ का सीट को जनरल किया गया है, इसका आपको क्या लगता है किस आधार से किया गया है?
नहीं, ये एक्चुअली क्या है कि सीट का तो इस पर वो ये वोटर्स के हिसाब से ही किया जाता है, मोर देन 51 50% उन लोग जनरल है तो इसीलिए किया गया है।
अच्छा, जो आप क्या बता सकते हैं कि जमशेदपुर लोकसभा सीट को कब मतलब गठन किया गया है?
आ, आ, ये आइडिया नहीं है पूरा डिटेल्स।
लगभग पचास साल पहले तो किया गया है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो उस समय क्या बाहरी लोगों का इतना जमावड़ा था यहाँ पर जो जनरल किया गया?
नहीं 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 नहीं, ये जब से देखिए
तो जनसंख्या का मसला तो यहाँ पर नहीं हो सकता है।
नहीं नहीं, अभी बहुत रैपिडली ग्रोथ हुआ है, रैपिडली ग्रोथ हुआ है, इसमें कोई डाउट की बात नहीं है।
हाँ, वही वही बात को बोल रहे हैं, रैपिडली ग्रो हुआ है, अभी हाल फिलहाल में ग्रो हुआ है। तो पहले तो ग्रो इस तरह से बाहरी जनसंख्या का मतलब जो नॉन ट्राइबल और नॉन मूलवासी है उन लोगों का अभी ग्रो हुआ है।
हम्म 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 हम्म
तो पहले से ही यहाँ पर तो जनरल था, तो इसका जो जनरल सीट के पीछे क्या मंशा रही होगी उस समय का?
हम्म। उस समय का भी कैलकुलेशन वही है कि जो, जो ये वोटर का जो जनसंख्या है उससे जनरल का जो जनसंख्या है, जनरल का बोलने का मतलब है कि यहाँ गांव घर में भी जनरल नहीं है, ऐसा तो नहीं है, गांव घर में भी जनरल है, जिसके चलते वहाँ प्लस जमशेदपुर का जनसंख्या मिला के 51% हुआ, 50% से ज़्यादा हुआ होगा, तब जाके वो जनरल क्या होगा।
ओके।
ये मेन मेन ये पॉइंट था।
अच्छा, और क्या क्या मतलब एक संसद में क्वालिटी होना चाहिए जो हम लोग आदर्श सांसद की बात कर?
हाँ, ये एक हो गया। दूसरी बात है कि निश्चित रूप से संसद जो है अभी हम देखते हैं कि रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, ये पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। यहाँ ये देखा जाता है कि जैसे पब्लिक का रिप्रेजेंटेटिव बन जाता है वो भगवान जैसा हो जाता है। ये जो भगवान जैसा हो जाता है, कोई आम आदमी उससे मिलना।